मेक ओवर की दुनिया की आईकॉन बन चुकी चंदा आज किसी परीचे की मोहताज नहीं है मेक ओवर की दुनिया में एक दसक से भी ज्यादा कि समय से अपनी सेवाई देने वाली चंदा मेक ओवर की दुनिया में उनके जादू का बोल बाला है फ्रीलांसर और सौंद्रे ब्यूटी पारलर के रूप में उनकी सेवाईं उपलब्ध है मेक ओवर की दिगज आर्टिस्ट चंदा ने निउस वोल्डर के साथ अपनी पूरी जीम को लेकर अपने अनुभव साझा किये हलो मेरा नाम चंदा है और मैं फ्रीलांसिंग मेक अप आर्टिस्ट हूँ मेरा अपना सैलून भी है नांगलूई में यह कुछ बहुत कुछ घरिए इसमकाम पर में आया होहाँ और मेरे तुरू में चाथिए टुक घर को इतना अच्छा सिखा सकों कि मेरे तुरू पुछ लोग और भी बहुत च्छा काम कर सकेए जैसे मैंने स्ट्रगल क्या इन लोगों को इतना ना करना पड़े आजकल बहुत ज्यादा पेमेंट में लोग कोर्स करा दें बट मैं लोगों को बहुत रिजनेबल कोर्स कराते हूं जैसे ये पूजा झी है ये मेरे पालर में क्लास G लेती हैं काम सीखती हु दि इने बिताया है वहाँ पे वह सिखाती है तरीका और उसे बहुत अलगे यह इतना सिखाती है इतना शाहिद कोई नहीं सिखा सकता उनके अंदर बिलकुल भी ना तो ग्वंड और ना कोई चीज आ कि मतलब मैं इतनी अच्छी आर्टिस्ट हूं यूँ अब बस उनका सिखाने का है कि वो सिखाने वो चाहती है कि सिखा है उनको पैसा वैसा यह चीज तो कुछ मैटर नहीं करता बस उनका यह कि मुझे सिखाना है मैं भी दी के यहां पर आते हूं सीखती हूं मैं दी से यह जो प्लैटफोर्म है और आज मैं जहां भी हूं सिफ दी के व मुझे तो बिल्कुल भी नहीं था कि मैं कर लोंगी पड़ दीके वज़े से मैं कर पाई तो थैंक यू दीजी कि उन्होंने मुझे यह तैयार कने के लिए यह मेरी मॉडल जो मैंने तो है मैं काजल मैं चंदादी के स्टुडेंट हूँ मैं काम सिखती हूँ और मुझे पड़े खुशे हैं इन में पहुत अच्छे फ्लाटफॉर्म दिया हुआ करने के लिए चाहिर मुझे कभी मिलनी पाता और आज इनने मेरे को यह मॉडल दी तयार करने के लिए मुझे पड़ खुशियत बहुत लोगों की रिस्पॉंस मिलते हैं थैंक्यू चंदवी हलो मैं इना मैं चंदादीदी की स्टुडेंट हो ठाफी थाइम से इनके साथ हूँ और इनका जो सिखाने का तरीका है वो औरों से बिल्कुल डिफ्रेंट है जब यह सिखाते हैं तो इनका फूरा म सिखाने पर होता है कि हमें इस बच्चे को सिखाना है और बढ़ाना है, तो मैं ये चाहूंगे कि चंदादीदीदी के सात में और भी स्टुडेंट्स जुडें और वह सीखेंं और अच्छा से आगे बढ़ें और चंद्र दी से बस यही कहना चाहती हूं उपका माइन्ड हो यह एक दूना शाहती हूं कि शीक में कोई उमर नहीं होती और कभी भी जा जा सकता है और मेरे हैस्बेंट भी इसी फिल्ड में वो भी फ्रीलाइंसिंग करते हैं और अगर किसी को लगता है कि हम कुछ कर नी सकते तो गलत है और सीखने की कोई उमर नी होती कभी भी कहीं भी सीखने के लिए कही ना कहीं कुछ ना कुछ जरूर मिलता है तो मैं चाहते मेरे तुरू मेरे पालर का नम सौंदर ये पालर है और ये नांगले साइड में है मेक ओवर की दुनिया के माहिर नामचीन लोगों के साथ चंदा काम करने का अनुभाव रखती हैं उनका मानना है कि इस लाइन में जितना संगर्स है वैं उसे कुछ कम कर सकें मेक ओवर को अपना करम मानने वाली चंदा को अपने जीवन में कड़े संगर्स से गुजरना पड़ा लेकिन मुश्किल हालातों को जीत कर आज वे सफलता के जिस मुकाम पर खड़ी हैं वह अपने आप में एक मिसाल है नाइ दिल्ली से न्यूस फोल्डर के लिए उल्सां सैफे की रिपोर्ट